तो प्यारे बच्चों, एक बार फिर से आप सभी का आपके अपने YouTube चैनल SKM study के इस लेटेस्ट वीडियो में बहुत बहुत स्वागत है। तो प्यारे बच्चों, आपके डिमांड पर एक और पेपर, मॉडल पेपर, जो कि यूपी बोर्ड द्वारा गेस पेपर लॉन्च किया गया है। दोस्तों, इस गेस पेपर से लगभग 30% से ज़्यादा क्वेश्चन फंसते हैं। ये यूपी बोर्ड द्वारा लॉन्च किया गया है। तो सभी बच्चे इस, इस कोर्स को, इस वीडियो को पूरा एंड तक देखना, क्योंकि आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल होने वाला है दोस्तों। ठीक है, और सुनिए, और अगर आप एग्जाम में अच्छा नंबर ले आना चाहते हैं, मतलब अच्छा, बहुत अच्छा नंबर ले आना चाहते हैं, तो हमारे इस कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं। ये कोर्स आपको इस समय वो ऑफर चल रहा है। अगर आपको सारे सब्जेक्ट लेने हैं तो मात्र एक सौ एक रुपये के स्थान पे अस्सी रुपये कर दिया गया है। ठीक है, और हर सब्जेक्ट के दस सेट मिलेंगे। इस कोर्स को आपको पढ़ लेने से आप बहुत ही अच्छी सफलता मिलने वाली है, बहुत ही अच्छा नंबर मिलने वाला है दोस्तों, क्योंकि हम इसमें वही क्वेश्चन देंगे, दो साल का प्रीवियस ईयर पेपर्स का सल्यूशन देंगे आपको, और इसको पढ़ लेने से एग्जाम में आपको अच्छा नंबर गेन करने को मिलेगा। हिंदी के तो लगभग सत्तर परसेंट से ज़्यादा क्वेश्चन हम जो प्रीवियस ईयर देंगे उसी में से फंस जाएंगे। और इस वीडियो में तो जो बच्चे इस कोर्स को परचेज करना चाहते हैं इस नंबर से संपर्क कर सकते हैं। और एक विषय आप लेंगे तो दस सेट मिलेगा, तीस रुपये में मिल जाएगा। ठीक है, चाहे वो हिंदी हो, इंग्लिश हो, फिजिक्स हो, केमिस्ट्री हो, बायोलॉजी हो, मैथ हो। तो जो बच्चे एग्जाम में अच्छा नंबर ले आना चाहते हैं, आपके लिए बहुत ही कम प्राइस के साथ मात्र अस्सी रुपये में आज तक का ऑफर है, सभी बच्चे इसे परचेज कर सकते हैं। ठीक है, चलिए आगे बढ़ाते हैं। जिन बच्चों को डाउट है इस नंबर से भी संपर्क कर सकते हैं, ये जो नंबर यहाँ पे seven nine nine two zero eight seven three eight two पर। आगे बढ़ते हैं दोस्तों। देखिए, इस पेपर्स का सोल्यूशन जो यूपी बोर्ड द्वारा लॉन्च किया जाता है उसमें से काफ़ी क्वेश्चन फंसता ही फंसता है हर साल की तरह। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम दिखाएंगे आपको एक यूपी बोर्ड का, ये है यूपी बोर्ड का पेपर और ये है यूपी बोर्ड की कॉपी। अब देखिए दोस्तों, ये आपको जब एग्जाम में बैठेंगे तो यही कॉपी आपको 2023 के एग्जाम में फरवरी माह में आपकी परीक्षा होने वाली है। तो फरवरी माह में आपको ये बोर्ड की कॉपी मिलने वाली है इंटर के बच्चों को। ठीक है, ऐसी ही हाई स्कूल के बच्चों को मिलेगी। बस यहाँ पे हाई स्कूल लिखा होगा, जैसे ये देखिए, ये हाई स्कूल के बच्चों की कॉपी है, बस यहाँ पे हाई स्कूल लिखा हुआ है। ठीक, तो चलिए शुरू करते हैं बिना किसी देरी के इस पूरे पेपर्स को सॉल्व करते हैं। उससे पहले कुछ आपके लिए प्राइमरी नॉलेज ये है कि ये जब आपकी बोर्ड कॉपी मिलेगी तो आप कैसे भरेंगे। तो याद रखना दोस्तों, आपको छः पॉइंट भरने होते हैं, एक दो तीन चार पाँच छः।
ठीक है, पहले पर अनुक्रमांक भरना होता है अंकों में, दूसरे पर शब्दों में, फिर विषय डालनी होती है, फिर प्रश्न पत्र डालना होता है, फिर प्रश्न पत्र पर अंकित संकेतांक डालना होता है, फिर परीक्षा का दिन लिखना होता है, फिर परीक्षा तिथि में पाली लिखनी होती है, फिर केंद्र का नाम यहाँ पे भरना होता है। आप देखिए कैसे भरेंगे। एक मैंने ऑलरेडी आपको सैंपल के रूप में आप दिखा दें, ये मैंने ऑलरेडी यहाँ पे भर के रखा हुआ है। देखिए ये मैंने कंप्यूटर से भरा है, बट आपको अपने पेन से भरना पड़ेगा एग्जाम में। दोस्तों इस तरीके की जब बोर्ड आपकी कॉपी मिलेगी तो आपको 10 अंक का रोल नंबर मिलेगा। कितने अंक का? 10 अंक का रोल नंबर। जैसे देखिए एक और आपके सामने यहाँ पर ले आते हैं, ठीक है। जैसे इसमें देखिए ये, अ, दूसरा पेपर है, इसमें भी 10 अंक का रोल नंबर 2022 के बच्चों का था और 2023 के बच्चों का भी 10 अंक का रोल नंबर होगा। तो ये 10 अंक का रोल नंबर यहाँ पे अंकों में लिखना है, फिर शब्दों में लिखना है 2 3 2 5 2 3 5 4 5 0, शब्दों में हो गया। अब आपका विषय डालना है। विषय आपको क्या लिखना है जरा ध्यान देना। तो विषय आपको लिखना है यहाँ पे, जो विषय होगा, जैसे सामान्य हिंदी है, पेपर में सामने लिखा हो सामान्य हिंदी है तो सामान्य हिंदी डालना, साहित्य हिंदी है तो साहित्य हिंदी डालना, ठीक। प्रश्न पत्र, और यहाँ पर प्रश्न पत्र के सामने सब पेपर में आपको केवल प्रश्न पत्र लिखना है। दोस्तों क्या लिखना है? केवल प्रश्न पत्र, याद रखना, क्योंकि आपके हर विषय के केवल एक ही पेपर होता है, इसलिए यहाँ पे आपको केवल प्रश्न पत्र शब्द लिखना पड़ेगा। ओनली वन Question Paper होता है हर पेपर में, ठीक। तीसरी बात यह है दोस्तों कि प्रश्न पत्र पर अंकित संकेतांक, तो अंकित संकेतांक यहाँ पर बॉक्स जो आपका बना है इसी में लिखना है। जैसे देखिए ये मैंने ये संकेतांक है ना 302 डी टी, तो यहाँ पर मैंने इसमें 302 डी टी लिख दिया। फिर परीक्षा तिथि एवं पाली, जिस तिथि को परीक्षा होगी तिथि लिखना, तारीख लिखना अर्थात, और द्वितीय पाली में, और अगर आपकी परीक्षा 2 बजे से हो रही तो द्वितीय पाली, अगर आपकी परीक्षा सुबह से हो रही तो प्रथम पाली लिखना है यहाँ पे। फिर केंद्र का नाम, आप जिस केंद्र में परीक्षा दे रहे हैं उस केंद्र का नाम यहाँ पे भर देना है। यहाँ पे गलती मत करना, आपके एडमिट कार्ड में जिस केंद्र पर आप परीक्षा दे रहे हैं उसी केंद्र का नाम लिखा होगा, तो यहाँ पे नाम लिख देना। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों बिना किसी देरी के। अब हम आपका पूरा पेपर्स का सोल्यूशन कर लेते हैं। एक पेज आपको पलटते हैं और ये आ गया। अब आपको optional MCQ type question solve करवाते हैं, फिर जो है बड़े लॉन्ग क्वेश्चन वो भी सॉल्व करवाते हैं। दोस्तों यहाँ पर देखिए सभी लोग इस वीडियो को लाइक कर दें, और नए हैं आपको ज़रूरत है तो सब्सक्राइब करना, और ज़रूरत नहीं है तो मैं नहीं कहूँगा आपको सब्सक्राइब करने का, ठीक है, क्योंकि आपको ज़रूरत है तो आपकी मजबूरी है सब्सक्राइब करना, और एग्ज़ाम हो जाएगा ना प्यारे बच्चों तो अनसब्सक्राइब कर देना, कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट आपका काम होना चाहिए, हम आपके काम की ठेका लिखा रखे हैं, ठीक है। तो सभी बच्चे जो एग्ज़ाम में अच्छा नंबर ले आना चाहते हैं वो हमारे इस कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं। कोर्स आपको मात्र अस्सी रुपये में इस समय प्राइस चल रहा है, आज तक का है ये, ठीक है, आज तक का ऑफर है। इस नंबर संपर्क कर सकते हैं, आप कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। और आपको पूरे कोर्स अस्सी रुपये में प्रोवाइड किए जाएंगे। हर सेट्स प्रीवियस ईयर क्वेश्चन मिलेगा, एक सब्जेक्ट के दस सेट मिलेंगे मात्र तीस रुपये में। अगर एक सब्जेक्ट लेना है तीस रुपये, सारे सब्जेक्ट लेना है तो आपको अस्सी रुपये देने पड़ेंगे। ठीक है, जो भी डाउट होगा इस नंबर से संपर्क कर सकते हैं। आगे देखिए दोस्तों, शिक्षा का उद्देश्य निबंध के लेखक हैं। तो याद रखना दोस्तों, शिक्षा के उद्देश्य निबंध के लेखक कौन है? संपूर्णानंद। कौन है? संपूर्णानंद। यहाँ पे देखिए प्रश्नोत्तर, फटाफट इतने का स्क्रीनशॉट ले लें, फिर इसको हम समझाते हैं। प्रश्नोत्तर नंबर इस तरीके से आपको एग्जाम में भी लिखना है। ठीक है, ये प्रश्नोत्तर नंबर एक का संपूर्णानंद, दूसर का प्रेम सागर, तीसर का यशपाल, विष्णु प्रभाकर, हजारी प्रसाद द्विवेदी, फिर दूसरे का छायायुक्त रामधारी सिंह दिनकर उन्नीस सौ तिरालीस कामायनी। ठीक है, यहाँ पे देखिए दोस्तों, अब यहाँ पे समझा देते हैं, आपने देख लिया उत्तर। अब यहाँ पे आ, सारे प्रश्न का उत्तर भी दिखा देते हैं। लल्लू लाल की रचना किसने की? तो याद रखना दोस्तों, लल्लू लाल की रचना जो है प्रेम सागर ने की। किसने की थी? प्रेम सागर ने। पर्दा कहानी के लेखक, तो पर्दा कहानी के लेखक जो है यशपाल जी थे। कौन थे दोस्तों? यशपाल जी थे। ठीक है, आगे देखिए, आवारा मसीहा के रचनाकार, तो आवारा मसीहा के रचनाकार थे विष्णु प्रभाकर। कौन थे? विष्णु प्रभाकर जी थे। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। वाणभट्ट की आत्मकथा के लेखक, तो वाणभट्ट के आत्मकथा के लेखक कौन है? हजारी प्रसाद द्विवेदी जी है। कौन है दोस्तों? हजारी प्रसाद द्विवेदी। कामायनी किस युग की रचना है? आगे देखते हैं, तो कामायनी किस युग की रचना है दोस्तों? ये है छायावादी युग की रचना दोस्तों। किसकी है? छायावादी युग की रचना। यहाँ पे देखिए छायावादी युग की रचना। फिर निम्नलिखित कवियों में से कौन प्रगतिवादी युग का है? तो याद रखना दोस्तों, रामधारी सिंह दिनकर जो है प्रगतिवादी युग के कवि हैं। अगला है तार सप्तक का प्रकाशन वर्ष, तो तार सप्तक का प्रकाशन वर्ष उन्नीस सौ तिरालीस ईस्वी में। द्विवेदी युग की रचना नहीं है, द्विवेदी युग की रचना कामायनी नहीं है दोस्तों। ठीक है, अगला लास्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन सी कृत महाकाव्य नहीं है? तो इसमें से आपको बताना है, ये लास्ट क्वेश्चन आपको बताना है, ये आपके लिए छोड़ा गया है, यहाँ पर भी आपको भरना पड़ेगा। ठीक है, चलिए अब देखिए, दिए गए गद्यांश आधारित निम्नलिखित प्रश्नों का उत्तर दीजिए। दोस्तों गद्यांश में आज आप एग्जाम में बैठोगे तो दो गद्यांश मिलेगा आपको। ठीक है, कितने मिलेंगे? दो गद्यांश, एक अथवा के ऊपर मिलेगा, एक अथवा के नीचे, तो दोनों में से एक ही करना है, दोनों नहीं करने, याद रखना। ठीक है, तो चलिए दिखा देते हैं आपको, ये गेस पेपर है। धरती माता की कोख में जो अमूल्य निधि भरी हुई है, जिसके कारण वह वसुंधरा कहलाती है, उसे कौन परिचित न हो, होना चाहेगा। लाखों करोड़ों वर्षों से अनेक प्रकार की धा-, धातुओं को पृथ्वी को पीस पीस कर अगणित प्रकार की मिट्टियों से पृथ्वी की देह को सजाया है। हमारे भावी आर्थिक अभ्युदय के लिए इन सब की जांच पड़ताल आवश्यक है। तो उपयुक्त गद्यांश का संदर्भ लिखना है। पहले आपको दिखा देते हैं संदर्भ।
ये देखिए दोस्तों, संदर्भ मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है। संदर्भ प्रस्तुत गद्यावरण हमारी पाठ्य पुस्तक के गद्य भाग में संकलित एवं भारतीय संस्कृति के अध्येता डॉक्टर वासुदेव शरण अग्रवाल द्वारा लिखित राष्ट्र का स्वरूप शीर्षक के निबंध से अवतरित है। ठीक है, फिर देखिए दूसरा, रेखा धरती वसुंधरा, धरती वसुंधरा क्यों कहलाती है? दोस्तों यहाँ देखिए इसका भी उत्तर है कि धरती को वसुंधरा इसलिए कहा जाता है क्योंकि धरती में विभिन्न प्रकार के मूल्यवान निधियाँ, वस्तुएं भरी हुई है। बहुत इंपॉर्टेंट है ये, ये सारे क्वेश्चन आपको रट के जाना एग्जाम में। दोस्तों रेखांकित अंश की व्याख्या, अब देखिए रेखांकित अंश की व्याख्या में, रेखांकित अंश की व्याख्या में क्या है, विद्यमान लेखक ने कहा कि धरती माता की कोख में जो अमूल्य रत्न भरे पड़े हैं, इन्हीं रत्नों के कारण पृथ्वी का एक नाम वसुंधरा रत्नों को धारण करने वाली भी है। बहुमूल्य रत्न, धातुएं व खनिज पदार्थ, अन्य फल, जल, स्क्रीनशॉट लेते जाएंगे, अन्य फल, जल और इसी प्रकार की असंख्य अनमोल वस्तुएं जिन्हें भूमि अपने आंचल में छिपा रहती है, से हमारे प्रगाढ़ परिचय होने की होना ही चाहिए। ठीक है, अगला देखिए चौथा, पृथ्वी की देह किसने सजाया? दोस्तों पृथ्वी की देह किसने सजाया ये याद रखना। तो याद रखना दिन रात बहने वाली नदियों ने पहाड़ों को पीस पीस कर अगणित प्रकार की मिट्टियों से पृथ्वी की देह को सजाया या संवारा है। अगला है पांचवा नंबर, भावी आर्थिक अभ्युदय हेतु हमार हमें क्या करना चाहिए? तो ध्यान देना, हमारे भावी आर्थिक विकास की दृष्टि से यह जांच पड़ताल आवश्यक है कि पृथ्वी के गर्भ में स्थित बहुमूल्य रत्न, धातुएं, खनिज पदार्थ, अन्य फल, जल और इस प्रकार की अनेक अनमोल वस्तुएं जिन्हें धरती छिपाए रखती है तथा देह को खजाने वाली अनेक प्रकार की मिट्टियों का परिचय करे कि वह किस किस कार्य में उपयोगी है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ेंगे। अब प्रश्नोत्तर चार देखते हैं। दोस्तों प्रश्नोत्तर चार जरा ध्यान देना। देखो अथवा में किया तो एक ऊपर एक नीचे, तो ये मैंने ये वाला क्वेश्चन नहीं किया, बट आपको याद करके जाना, एग्जाम में आ सकता है। ये दोनों इंपॉर्टेंट है, ठीक है, ये पढ़ के जाना मेरे प्यारे बच्चों, क्योंकि ये गेस पेपर है आपका। ठीक है, अब आगे देखिए, दिए गए गद्यांश पर आधारित निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। तो दुर्लभ का ही चिन्ह विशेष शपथ है, पर अवलाजन के लिए कौन शपथ है? यदि मैं उकसाई गई भरत से हूँ, तो पति समान ही स्वयं पुत्र भी खोऊं। ठहरो मत रोको मुझे कहूँ, सो सुन लो, पाओ यदि उसने सार उसे सच सुन लो। ठीक है, चलिए, तो ये देखिए यहाँ पे आपको इसमें पांच उत्तर देने हैं, अथवा में करके नीचे भी क्वेश्चन है। तो अब हम यहाँ पे इसके क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं, ठीक है। तो देखिए, प्रस्तुत पद प्रस्तुत पद्य हमारी पाठ्य पुस्तक अयोध्या सिंह उपाध्याय हरियोध्या द्वारा रचित प्रिय प्रवास से हमारी पाठ्य पुस्तक पद्य भाग में संकलित पवन दूतिका शीर्षक काव्यांश से उत्कृत है, ठीक है। अब देखिए रेखांकित अंश की व्याख्या। रेखांकित अंश की, हे पवन, यदि वह थोड़ी सी भी थक दिखाई दे तो उसे गोद में लेकर, अर्थात उसे चारों ओर से घेर कर उसकी थकान मिटा देना, ठीक है। तो ये है इसका जो इसमें अभी आपने देखा कि दुर्बल चिन्ह अवलोकन कौन पथ, ठीक है, यही इसकी व्याख्या करनी थी। दोस्तों ये वाला आपको नहीं करना है, ये वाला नहीं करना है, आपको ये करना है, ठीक है ना। तो ये जो अभी आपने पढ़ा, ये संदर्भ लिखा है, इसका लिखा है, ठीक है, लज्जा पथिक महिला। और ये जो अभी मैंने रेखांकित अंश की व्याख्या, थोड़ी सी श्रमिक वह हो गोद ले श्रांति खोना, होठों की और कमल मुख प्लान में मिटा देना, तो यहाँ पर उसका उत्तर है। फिर है तीसरा नंबर, राधा लज्जाशील पथिक महिला के विषय में क्या कहना चाहती है। तो यहाँ पर देखिए, राधा ने पवन को पथिक महिला के संदर्भ में निर्देश देते हुए कहा कि वह लज्जाशील महिला के लिए वस्त्रों को न उठाएं, अपनी गोद में लेकर उसकी थकावट दूर करें तथा उसको होठों व कमल जैसे मुख की मलिनता को अपनी शीलता से दूर करें। आगे देखिए, अगला है इसमें होंठ की और कमल मुख में अलंकार बताइए। तो कमल मुख में उपमा अलंकार है। फिर क्या है, जलद और कृषक ललना का अर्थ बताइए। तो ये आपको बताना, जलज माने ललना माने आप सब लोग जानते ही, ये आपको बताना पड़ेगा प्यारे बच्चों। फिर चलिए आगे देखते हैं पांचवा, निम्नलिखित में किसी एक लेखक का साहित्य परिचय देते हुए उनकी प्रमुख रचना का उल्लेख कीजिए। तो दोस्तों साहित्य परिचय देते हुए प्रमुख रचना का उल्लेख यहाँ पे आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी के रचना का उल्लेख किया गया है। फटाफट अब देखिए हम आपको क्वेश्चन दिखाएंगे, क्वेश्चंस का आंसर आप स्क्रीनशॉट लेके उसे याद कर लेना, ठीक। तो इसका स्क्रीनशॉट लेंगे प्यारे बच्चों। फिर आचार्य प्रसाद हजारी प्रसाद द्विवेदी का ये जो जीवन परिचय यहाँ तक है, इसका भी आप स्क्रीनशॉट लेंगे और इसका भी आप स्क्रीनशॉट लेंगे, ठीक। फटाफट स्क्रीनशॉट लेते जाइए, आगे बढ़ते जाएंगे और फिर आप देखते हैं कवि का जीवन परिचय।
यहाँ पर है शब्द अधिकतम शब्द निम्नलिखित एक कवि का साहित्य परिचय देते हुए उनकी प्रमुख कृतियों प्रकाश डालिए। तो यहाँ पे मैंने प्रथम वाला लिखा है मैथिली शरण गुप्त पर, ठीक। फटाफट स्क्रीनशॉट लीजिए इसका, और इस तरफ भी है, इसका भी स्क्रीनशॉट ले सकते हैं आप। बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों एग्जाम के दृष्टिकोण से, क्योंकि ये गेस पेपर है। गेस पेपर जो यूपी बोर्ड देता है आप जानते हैं 30 से 40% इसी में से फंस जाता है। तो स्क्रीनशॉट लेंगे। अब आ जाते हैं 6 नंबर प्रश्न की ओर। करा है बहादुर अथवा पंचलाइट कहानी के उद्देश्य पर प्रकाश डालिए, या फिर ध्रुव यात्रा कहानी के। तो यहाँ पर देखिए पंचलाइट पर प्रकाश डाला गया है, फटाफट स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। 5 अंक के हैं तो कम से कम 2 पेज तो लिखते बनता ही है, 2 पेज से कम लिखेंगे नंबर कट हो जाएंगे, आपको 4 ही नंबर मिलेंगे। तो मैंने देखो 2 पेज लिखा हुआ है। अब आ जाइए सातवां नंबर, स्वपठित खंड काव्य के आधार पर किसी एक खंड के प्रश्न का उत्तर दीजिए। तो श्रवण का दे सकते हैं, रश्मि रथ का दे सकते हैं, जो जिस जिले, हर जिले का अलग अलग होता है मुक्ति, लेकिन हम प्रयागराज से हैं तो आलोक वृत्त का देंगे, बट यहाँ पे मैंने सारे का दे दिया है। ठीक, देखो श्रवण का पूरा यहाँ पे लिखा हुआ है, पहला स्क्रीनशॉट लेंगे, ये यहाँ तक, फिर यहाँ तक ये है, ओके, एक यहाँ पर है, फटाफट स्क्रीनशॉट लेंगे, और एक आपका यहाँ भी है, ओके। देखो सबका अलग अलग है यहाँ पे। तीसरा नंबर मुक्ति यज्ञ खंड काव्य के आधार पर, फटाफट स्क्रीनशॉट लेते जाएंगे प्यारे बच्चों। मैंने पांचों कर दिया है, जिसको जिस जिले में जो ज़रूरत है वो अपना हल कर सकता है। ठीक, इसका भी स्क्रीनशॉट लेंगे सभी बच्चे, और फिर इधर आ जाएंगे त्याग पथिक खंड काव्य के आधार पर इसका चरित्र चित्रण करना है। ठीक है, अब देखिए आगे स्क्रीनशॉट ले लिए होंगे आशा करते हैं। फिर जो है ये है आपका, इसका भी फटाफट सभी बच्चे स्क्रीनशॉट लें। और फिर कर्तव्यनिष्ठ एवं दृढ़निष्ठ यहाँ पर भी है, इसका भी स्क्रीनशॉट लेंगे। फिर आपका ये आलोक वृत्त प्रयागराज वाले बच्चों के लिए है, आलोक वृत्त का पूरा खंड काव्य के आधार पर, ठीक। और ये है, इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। और फिर पांचवा नंबर सत्य की जीत खंड काव्य के आधार पर द्रौपदी का चरित्र चित्रण किया गया है, पांचवा नंबर आप देख सकते हैं। यानी आपको दिखा दें ये वाला प्रश्न, ये वाला प्रश्न का उत्तर, ठीक है।
ये स्क्रीनशॉट लेंगे। द्रौपदी के चरित्र चित्रण का वर्णन किया गया है यहाँ पे, ठीक। चलिए आगे बढ़ेंगे, अब आठवें नंबर में आ जाते हैं प्यारे बच्चों। ये आठवां नंबर क्वेश्चन है और दिए गए संस्कृत गद्यांश पर किसी एक का संदर्भ हिंदी में अनुवाद। देखो यहाँ पर ये किसी दिए गए गद्यांश में से किसी एक का संदर्भ हिंदी में अनुवाद कीजिए, तो चाहे ये करो या फिर आप ये करो, ठीक, दोनों में से एक करना है। तो हमने पहला नंबर किया है महात्मा विद्वान। तो यहाँ देखिए, यह गद्य हमारी पाठ्य पुस्तक के संस्कृत भाग में संकलित महामना मालवीय नामक पाठ से लिया गया है। यानी मैंने इसका, इसका हिंदी में अनुवाद किया है, इसका संदर्भ लिखा है। तो फटाफट सभी बच्चे स्क्रीनशॉट ले लें। और इस तरफ भी अब देखिए नौवां नंबर क्वेश्चन देखते हैं, जरा ध्यान देना। नौ नंबर में आएंगे। अब थोड़ा हिंदी ज़्यादा होता है प्यारे बच्चों, बट सरल होता है आपके लिए। दिए गए पद्यांशों में से किसी एक संदर्भ का हिंदी में अनुवाद, चाहे इसका करो चाहे इसका, तो न रोचते। तो यहाँ पे देखिए, इसमें पहला नंबर है न रोचते वाला, तुम रात भर सड़कों पर इधर से उधर घूमते रहो, पत्थर जरूर को दाल में काला है, ठीक। इसका स्क्रीनशॉट लेंगे और देखिए ये है ख जो है, अभी आपको दिखा देते हैं। ये ख है ना, आठवें का ख, ये नमे, तो ये आठवें का ख का यहाँ पे उत्तर दिया गया है, ठीक, याद रखना, आठवें का ख है। और ये नौवां नंबर प्रश्न है, ये दाल में काला, यानी निम्नलिखित में तो किसी एक अर्थ का वाक्य प्रयोग करना, दाल में काला, तो यहाँ पे ये उसका उत्तर दिया गया। फिर दस का क, दस का क में क्या है, दस का क में है तथा संधि विच्छेद करना है, तथापि का संधि विच्छेद तथा धन अपि है, ठीक, तथ पर अपि, तथ धन अपि का संधि विच्छेद क्या होता है प्यारे बच्चों, तो यहाँ पर देखिए तथ धन अपि का ये देखो परम तथापि का हो गया, और परम परमेश्वर का संधि विच्छेद क्या होता है, तो परमेश्वर का होता है परम धन ईश्वर, ठीक है। फिर गायिका का संधि विच्छेद गय धन अका होता है। और फिर अगला है दिए गए, अभी आपको सारा उत्तर आपको कॉपी में दिखाते हैं, दिए गए निम्नलिखित शब्दों की विभक्ति और वचन, तो आत्मनः में विभक्ति और वचन, तो आत्मनः में पंचमी विभक्ति एक वचन होता है। नामनान में विभक्ति और वचन बताए तो नामनान में षष्ठी विभक्ति बहुवचन होता है। निम्नलिखित शब्द युग्मों का सही अर्थ चयन करके लिखिए।
वसन व्यसन, वसन व्यसन का मतलब है दोस्तों, जरा ध्यान देना, इसका स्क्रीनशॉट ले लेंगे अभी जो मैंने बताया। और वसन व्यसन, थोड़ा एक मिनट से कम इंतजार करिए। ग्यारहवें का पहला वसन व्यसन का मतलब है कि वस्त्र और आदत, ठीक, व्यसन माने वसन व्यसन, वस्त्र और आदत। विस्तार और अवधि का क्या अर्थ होता है? तो विस्तार और अवधि का जो है अर्थ होता है प्यारे बच्चों, और यहाँ पे अंबुज अम्बुद का अर्थ क्या होता है? अंबुज अम्बुद का अर्थ होता है समुद्र और कमल, ठीक है। फिर है निम्नलिखित शब्दों में से किसी एक शब्द के दो अर्थ लिखिए। अंबर, अंबर का अर्थ आकाश वस्त्र होता है, ठीक। फिर निम्नलिखित वाक्यों के लिए एक शब्द का चयन करके लिखिए। तो यहाँ पर जो आंखों के सामने हो प्रत्यक्ष होता है, ठीक, क्या होता है? प्रत्यक्ष, बी नंबर, पहले का बी नंबर सही है। ए बी सी चार ऑप्शन होते हैं तो बी नंबर सही है। फिर है जानने की इच्छा रखने वाले, जानने की इच्छा रखने वाले क्या होते हैं दोस्तों? जिज्ञासु, जो कि यहाँ पर देखिए उत्तर दिया गया है ये, ठीक। चलिए आगे देखते हैं ग्यारह का घ, ग्यारह के घ में आ जाते हैं अब। ग्यारह के घ में देखिए घ है तुम तो कुर्सी पर बैठे हैं, तो यहाँ पर इसका सही शुद्ध करके लिखना है, तो तुम तो कुर्सी पर बैठे हो सही होना होगा, तो बैठे हैं के स्थान पे हो कर दो सही हो जाएगा। इन सरोवर में अनेकों कमल खिले हैं, देखिए सरोवर में ना अनेक शब्द सही होता, अनेकों नहीं लगना चाहिए, तो यहाँ पर इस सरोवर में अनेकों कमल खिले हैं, ठीक, तो यहाँ पे अनेक कमल होना चाहिए, अनेकों नहीं, अनेक कमल खिले हैं, ठीक। तो ये घ का दोनों उत्तर हो गया। बारह नंबर में आ जाते हैं दोस्तों, वीर रस अथवा ह्रास रस का स्थायी भाव के साथ उदाहरण की परिभाषा दीजिए। तो यहाँ पर देखिए वीर रस ह्रास रस दो दिया है, तो वीर रस मैंने यहाँ पे लिखा है उदाहरण सहित, फटाफट आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। फिर आ जाते हैं उदाहरण सहित ये लिखा हुआ है पूरा यहाँ पे, इसका भी स्क्रीनशॉट ले लीजिए। फिर आ जाइए श्लेष अथवा उत्प्रेक्षा अलंकार लक्षण व उदाहरण, तो श्लेष यहाँ पे देखिए लक्षण उदाहरण सहित ये पूरा दिया गया, फटाफट आप स्क्रीनशॉट लेंगे इसका। फिर आ जाइए अब बारह का ग, दोहा छंद अलंकार वगैरह वगैरह, दोहा अथवा सोरठा छंद का मात्रा सहित, तो देखिए दोहा का ये पूरा मात्रा सहित लिखा गया, फटाफट आप स्क्रीनशॉट लेंगे। फिर आ जाइए प्रश्न संख्या तेरह में, बैंक में खाता खोलने के लिए बैंक प्रबंधक को आवेदन या प्रार्थना पत्र लिखना है। तो यहाँ पे देखिए खाता खोलने के लिए पूरा प्रार्थना पत्र लिखा गया है बैंक अधिकारी को, बैंक मैनेजर को। तो इसका भी आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं प्यारे बच्चों, सभी बच्चे स्क्रीनशॉट लें इसका, ओके। और ये बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से लिखा हुआ है, आप अपने तरीके से भी लिख सकते हैं। इसको सम, इसको पढ़ लेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा कैसे लिखना है। फिर आ जाइए निबंध, लास्ट में पॉइंट वाला चीज़ आ गया, निबंध आतंकवाद। देखो चौदहवां नंबर, नौ नंबर का है, आतंकवाद की समस्या और समाधान का पूरा वर्णन किया गया यहाँ पे, ठीक है। और ये नौ नंबर का होता है दोस्तों, तो फटाफट स्क्रीनशॉट लें और इसका भी स्क्रीनशॉट ले सकते हैं सभी बच्चे। इस तरीके से ये भी इतना लेंगे स्क्रीनशॉट, फिर हम थोड़ा आगे कर देते हैं, ये भी लेंगे। तो दोस्तों इस तरीके से हमारे पूरे पेपर्स का सोल्यूशन किया गया। आशा करते हैं दोस्तों आपको ज़रूर वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। और जो बच्चे एग्जाम में अच्छा नंबर ले आना चाहते हैं, हमारे इस टॉपिक्स को, हमारे इस कोर्स को परचेज करके वो एग्जाम में बढ़िया से बढ़िया नंबर बोर्ड को टॉप कर सकते हैं। तो इस समय इसका ऑफर चल रहा है, तो आपको 101 के बजाय आपका यह 80 रुपये में ही मिलने वाला है। तो दोस्तों इसी के साथ हम अगले वीडियो में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।